व्यक्ति के जन्म के दिन से लेकर के उसकी टाइमिंग और जगह का भी खास महत्व होता है। इसके आधार पर ही व्यक्ति का स्वभाव, खूबी, शौक, अच्छाई, बुराई इत्यादि भी तय होता है। हम जिन लोगों के करीबी होते हैं या फिर उनके संपर्क में आते हैं तो उनकी शख्सियत के बारे में सोचते हैं। कुछ लोगों से हम बहुत जल्दी प्रभावित हो जाते हैं तो कुछ लोगों के साथ घुलने मिलने में हमें समय लगता है। व्यक्ति का जन्म साल के जिस महीने में हुआ है उसका भी बहुत ही अधिक प्रभाव व्यक्ति के नेचर पर पड़ता है। आज हम जानते हैं कि जून महीने में पैदा हुए लोगों में कौन सी खूबियां या कमियां होती हैं जो उन्हें दूसरे लोगों से अलग बनाती हैं। अगर आपके किसी करीबी का जन्म जून महीने में आता है तो उनके बारे में जानने के लिए आपको ये वीडियो मदद करेगा। सबसे पहले तो डिप्लोमेटिक। इस महीने में पैदा हुए लोग बहुत ज़्यादा डिप्लोमेटिक होते हैं। ये अपना काम निकलवाने के लिए आपके सच्चे दोस्त बन जाते हैं। वहीं एहसान निकल जाने के बाद आपको भूलने में भी समय नहीं लगाते हैं। अच्छी पर्सनालिटी। इन लोगों की पर्सनालिटी काफ़ी अच्छी होती है। इन्हें कई कलाओं का ज्ञान होता है। इन्हें दूसरों के लिए खाना बनाना और प्यार से खिलाना अच्छा लगता है। अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से ये लोगों के आकर्षण का केंद्र बने रहते हैं। इसके अलावा नए नए आइडियाज़ लाते हैं। इन लोगों के पास नए आइडिया की कमी नहीं होती है। ये लगभग हर मुद्दे पर अपनी राय देने की काबिलियत रखते हैं। ये स्वभाव में चूजी होते हैं और हमेशा चाहते हैं कि इन्हें बेस्ट ही मिले, जो हर संभव जो हर समय संभव नहीं हो पाता है। अपने लुक पर ध्यान देते हैं। इस महीने में पैदा हुए लोग अपने बाहरी लुक को लेकर के ज़्यादा सतर्क रहते हैं। ये अपने कपड़े जूते को लेकर के काफ़ी माथापच्ची करते हैं। साथ ही साथ अपनी इमेज को लेकर के भी बहुत सजग रहते हैं। सपनों की दुनिया में, जी हाँ, ये लोग दिन में सपने देखते हैं। ये अपने कैरियर से लेकर के पारिवारिक जीवन में सब कुछ बेस्ट चाहते हैं। कई मौक़ों पर ये हकीकत से दूर भी भागते हैं। दोस्ती में यकीन रखते हैं। ये लोग दोस्ती निभाना जानते हैं। ये जल्दी किसी से दुश्मनी मोल नहीं लेते हैं और दोस्त बन करके रहने में ही विश्वास करते हैं। ये बहुत जल्दी दोस्त बना लेते हैं। ये इमोशनल होते हैं। जी हाँ, बहुत जल्दी इमोशनल हो जाते हैं, मगर ये अपनी भावनाओं को सामने जाहिर नहीं करते हैं। अपने व्यक्तित्व के इस भावुक हिस्से को छिपा करके रखना ये बेहतर समझते हैं। इन लोगों को दूसरों से वाद विवाद करना अच्छा लगता है। इनके पास अलग तरह के विचारों की कमी नहीं होती है, इसीलिए ये बहस के लिए हमेशा ही तैयार रहते हैं। माना जाता है कि इस महीने में जन्म लेने वाली महिलाएं अपनी पूरी ज़िंदगी दिमाग से जीती हैं, दिल से नहीं। ये किसी से बदला लेने के मामले में सबसे कठोर और क्रूर मानी जाती हैं। यानी कि जून के महीने में जन्मे लोगों के बारे में आप मोटा मोटी ये समझ सकते हैं। बाकी तो उनके जन्मदिन, ग्रह, नक्षत्र सब कुछ देख करके डिटेल में बताया जा सकता है, लेकिन ये कुछ औसतन मोटा मोटे तौर पर इनकी पर्सनालिटी होती है जिनका जन्म जून के महीने में होता है। ये आज की वीडियो रही। उम्मीद करते हैं आप वीडियो से कुछ एनालाइज कर पाए होंगे अपने आप को। तो ज़रूर आप अपना अनुभव भी लिखिए कि आपका ऐसा अनुभव रहा है, कैसा रहा है इस संबंध में। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। कमेंट्स में लिखिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।